Chanakya IAS academy में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे दास व्यापार और इसका dutch इतिहास क्या है इसके बारे में। dutch प्रधानमंत्री mark rutte ने कॉलोनियल पीरियड में गुलामों की खरीद फरोख्त यानी कि Slave Trade में netherlands की भागीदारी के लिए हाल ही में माफी मांगी है। हैग स्थित राष्ट्रीय अभिलेखागार में Slave Trade में देश की भूमिका के लिए अपनी सरकार की ओर से माफी मांगते हुए उन्होंने दास प्रथा को मानवता के खिलाफ अपराध बताया। उनके स्टेटमेंट में उन्होंने कहा कि मैं netherlands के पिछले कामों के लिए dutch सरकार की तरफ से माफी मांगता हूं। आज हम जहां हैं हम जानते हैं कि हर किसी के लिए कोई सही पल नहीं होता है, हर किसी के लिए सही शब्द या सही जगह नहीं होती है। सैकड़ों साल से dutch राज्य के नाम पर लोगों का व्यापार, उनका शोषण किया गया, उनके साथ दुर्व्यवहार किया गया। dutch सरकारों ने यह स्वीकार करने के लिए पर्याप्त कोशिश भी नहीं की। हम यह पाक साफ दिखने के लिए नहीं कर रहे हैं, हम अपने इतिहास को पीछे छोड़ने के लिए ऐसा नहीं कर रहे हैं। तो अब हम देखेंगे कि दास प्रथा में netherlands की भूमिका क्या थी। Netherlands trans Atlantic slave trade का हिस्सा रहा है। 1595 और 1829 के बीच में लगभग 6 लाख लोगों को अटलांटिक महासागर के पार पहुंचाने की जिम्मेदारी netherlands की थी और इनमें ज्यादातर लोग अफ्रीकी थे। ईस्ट इंडिया कंपनी के तहत netherlands ने इंडोनेशिया, भारत और दक्षिण अफ्रीका में भी लोगों का व्यापार किया। 17वीं सदी से लेकर 19वीं सदी तक कंपनियों ने 10 लाख से अधिक लोगों को गुलाम बनाया। अगर मॉडर्न slavery की बात की जाए तो वर्तमान में महिलाएं, लड़कियां और बच्चे सबसे ज्यादा इसके शिकार होते हैं। 2016 में आई एक रिपोर्ट के अनुसार दुनिया भर में 4 करोड़ से अधिक लोग गुलामी करने पर मजबूर हैं। इनमें से 71% महिलाएं और लड़कियां हैं। साल 2016 में यूनाइटेड नेशन में लिविंग इन slavery टुडे नाम से जारी एक रिपोर्ट में ये बात सामने आई थी कि वॉक फ्री फाउंडेशन ने अपनी रिपोर्ट में मॉडर्न slavery को 4 कैटेगरी में बांटा था। उसमें जबरन मजदूरी, जबरन शादी, जबरन यौन शोषण और राज्य जबरन श्रम शामिल है। राज्य जबरन श्रम को छोड़कर सभी कैटेगरी में महिलाओं और लड़कियां अधिक हैं। 2016 में जबरन यौन शोषण के 48 लाख लोगों में से 99% पीड़िताएं महिलाएं थीं और हर 5 में से एक बच्चा शामिल था। अब हम बात करेंगे कि भारत में डचों का आगमन कैसे हुआ और पतन कैसे हुआ, यानी कि भारत से संबंधित इनका इतिहास क्या रहा है। भारत में dutch ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना 1602 में हुई थी। इससे पहले 1596 में भारत आने वाला पहला dutch नागरिक कार्नेलिस दे हस्तमान था। डचों का पुर्तगालियों से संघर्ष हुआ और धीरे-धीरे उन्होंने भारत के सारे मसाला उत्पादन के क्षेत्रों पर कब्जा कर लिया। 1639 में उन्होंने गोवा पर डेरा डाला।
इसके दो साल बाद यानी 1641 में मलक्का पर कब्जा कर लिया। 1658 में इन्होंने सिलोन की आखिरी पुर्तगाली बस्ती पर अधिकार जमा लिया। डचों ने गुजरात में कोरोमंडल समुद्र तट, बंगाल, बिहार और उड़ीसा में अपनी व्यापारिक कोठियां खोली। dutch लोग आमतौर पर मसाले, नीम, कच्चे रेशम, शीशा, चावल, अफीम का व्यापार भारत से करते थे। 1759 ईस्वी में हुए वेदरा के युद्ध में अंग्रेजों से हारने के बाद डचों का भारत में अंतिम रूप से पतन हो गया। अब हम बात करेंगे कि मुख्य रूप से dutch बस्तियां भारत में कौन-कौन सी थी। 1609 में उन्होंने मद्रास के उत्तर में पुलीकट में एक कारखाना खोला। भारत में उनके अन्य प्रमुख कारखाने सूरत, विमलीपट्टम, कराईकल, चिनसुरा, बारानगर, कासिम बाजार, बालासोर, पटना, नागापट्टम और कोचीन में थे। वे यमुना घाटी और मध्य भारत में निर्मित नील, बंगाल, गुजरात, कोरामंडल से वस्त्र और रेशम, बिहार से सोरा और गंगा घाटी से अफीम और चावल लाते थे और इसका व्यापार करते थे। इसके साथ ही आज का हमारा टॉपिक यहीं पर कंप्लीट होता है। हम कल फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much. Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.